Sources of energy, काफ़ी कुछ हम लोगों को सोर्सेज ऑफ एनर्जी के बारे में ऑलरेडी पता है क्योंकि क्लास एट में था। तो जैसे फर्स्ट टॉपिक है what is a good source of energy. Energy का एक अच्छा सोर्स हम लोग किसको बोलेंगे? Suppose one K G of wood है और वन के जी ऑफ सी एन जी है। वुड को बर्न करने से हमको twenty thousand kilo joule energy मिल रहा है और वन के जी ऑफ सी एन जी को बर्न करने से thirty thousand kilo joule energy मिल रहा है। तो अच्छा फ्यूल कौन सा होगा? ऑब्वियसली सी एन जी, क्योंकि उतना ही फ्यूल बर्न करने से हमको ज़्यादा एनर्जी मिल रहा है। तो गुड सोर्स का एक क्राइटेरिया, और इसी को कैलोरीफिक वैल्यू बोलते हैं, ये हम लोग क्लास एट में पढ़े थे कि एक केजी को बर्न करने से जितना एनर्जी मिलता है उसको कैलोरीफिक वैल्यू बोलते हैं। तो सिंपल लैंग्वेज में बोल सकते हैं कि जिसका हाई कैलोरीफिक वैल्यू होगा वो अच्छा फ्यूल होगा। दूसरा, वो फ्यूल इजीली एक्सेसिबल होना चाहिए, मिल जाना चाहिए इजीली। थर्ड पॉइंट है कि ट्रांसपोर्टेशन और स्टोरेज में प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अब जैसे सीएनजी है, इसको अच्छे से सिलेंडर में स्टोर किया जा सकता है और बहुत सारा सिलेंडर्स ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है, तो स्टोरेज और ट्रांसपोर्ट दोनों ही ईजी है। दूसरा फोर्थ पॉइंट है कि इकोनॉमिकल होना चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा हाई रेट का नहीं होना चाहिए। So if you are given to write, mention some sources of, uh, features of good energy, good source of energy, तो ये सारा लिखना होगा। या what are the characteristics of good source of energy, तब ये होगा। इसके बाद हम लोग कुछ एनर्जी सोर्सेज के बारे में पढ़ेंगे। तो फर्स्ट टॉपिक है हम लोगों का conventional sources of energy. Conventional मतलब जो हम लोग आज तक यूज़ करते आए हैं, तो ऑब्वियसली उसमें सबसे पहला आएगा फॉसिल फ्यूल्स, कोल, पेट्रोल, ये दोनों ही फॉसिल फ्यूल्स हैं, कोल, पेट्रोलियम और natural gas. Fossil fuels burn करने का प्रॉब्लम क्या होता है बर्न करने से? पहला कि ये लिमिटेड क्वांटिटी में अवेलेबल है तो ख़त्म हो जाएगा। दूसरा, इससे बहुत ज़्यादा पोल्यूशन क्रिएट होता है, बहुत ज़्यादा हार्मफुल गैसेस जैसे कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह निकलता है। तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद से इतना सारा इंडस्ट्रीज खुल गया और लोगों का डिमांड इतना बढ़ गया कि फ्यूल का कंजम्पशन बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गया। और ये डिमांड कैसे मीट हुआ? कोल और पेट्रोल से। लोग इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करने लग गए, तो अब इसका सोर्स लिमिटेड हो गया है और पॉल्यूशन हो गया जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है। फिर हार्मफुल गैसेस निकलता है जैसे नाइट्रोजन और सल्फर का ऑक्साइड्स, इसकी वजह से एसिड रेन होता है।
तो ये सारा प्रॉब्लम्स हो रहा है जिसके वजह से हम लोगों को alternative sources of energy use करना पड़ रहा है। ऑल्टरनेटिव सोर्सेज मतलब सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी। अब हम लोग इन सब के तरफ जा रहे हैं। तो उसमें जाने के पहले हम लोग ये देखेंगे कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कैसे किया जाता है। जैसे बोल देते हैं कि वाटर से या कोल को बर्न करके इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रहा है, तो वो कैसे हो रहा है। ये एक बहुत सिंपल सेटअप दिखाया गया है कि एक प्रेशर कुकर से इस तरह से हीट निकल रहा है, गर्म कर रहे हैं तो स्टीम निकल रहा है। स्टीम मतलब वो धुआँ निकल रहा है, वो इतना प्रेशर में निकल रहा है कि इस तरह से ये टरबाइन, ये फैन के जैसा जो चीज़ है, ये घूम रहा है। इसके घूमने से जनरेटर से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होता है। ये एक सिंपल सेटअप है। इसी प्रोसेस को यूज़ करके थर्मल पावर प्लांट्स में और हाइड्रो पावर प्लांट्स में इलेक्ट्रिसिटी बनाया जाता है। कैसे? जैसे यहाँ पर अभी हीट दिखाया गया है कि हीट से प्रेशर कुकर के अंदर का सामान गर्म हो रहा है, पानी गर्म हो रहा है। तो थर्मल पावर प्लांट्स में पानी गर्म किया जाता है कोयला जलाकर। तो कोल बर्न करके पानी गर्म होता है, फिर स्टीम से इस तरह से टरबाइन घूमता है, इसको टरबाइन बोलते हैं। तो कहीं भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना है तो मेन मोटिव यही रहता है कि टरबाइन घूमेगा तो जनरेटर से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगा। तो कोल से बर्न किया, कोल बर्न किया जाता है, वाटर बॉयल होता है, वाटर से स्टीम निकलता है, वो टरबाइन घुमाता है, टरबाइन से इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर के अंदर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होता है। फिर उस इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर करके वायर के थ्रू ट्रांसमिट किया जाता है। कोल और पेट्रोल ट्रांसपोर्ट करना हार्ड है क्योंकि उन सबको तो ट्रक वगैरह में लेकर जाना होगा, लेकिन इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करना इजी है क्योंकि वो वायर्स के थ्रू हो जा रहा है। हाइड्रो पावर प्लांट्स में क्या किया जाता है, ये सब बहुत सिंपल है, इस वजह से लाइन बाय लाइन तुम लोगों को खुद फॉलो करना होगा। तो उसमें क्या किया जाता है, डैम बनाया जाता है, डैम्स, और पानी का हाइट इंक्रीज किया जाता है। फिर जब पानी सफिशिएंट लेवल पे आ जाता है तब डैम का गेट को खोल दिया जाता है। इस तरह से देखो पानी फ्लो करेगा, नीचे माउथ के तरफ में एक टरबाइन रहता है। अब जब पानी स्पीड में यहाँ से फ्लो कर रहा है तो ये टरबाइन घूमेगा, जिसकी वजह से जनरेटर में इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगा और वो पावर लाइंस के थ्रू सप्लाई किया जाएगा। और ये पानी वापस कहाँ जा रहा है, नदी में मिल जा रहा है। सामने कोई रिवर को ही रोक के पहले पानी जमा किया गया था, फिर धीरे धीरे टाइम टू टाइम गेट खोला जाता है। बारिश आता है तो भी डैम का पानी वापस भर जाता है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि एक रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी है, तो बहुत अच्छा है फिर तो। लेकिन इसमें भी प्रॉब्लम्स है। क्या? जैसे डैम्स हर जगह कंस्ट्रक्ट नहीं किया जा सकता, प्रेफरेबली हिली एरियाज में कंस्ट्रक्ट किया जाता है।
फिर एग्रीकल्चरल लैंड अगर है तो वो ख़राब हो जाता है आसपास का, क्योंकि डैम बनाने के लिए बहुत बड़ा एरिया चाहिए। अगर आसपास कोई गाँव है, विलेज है, तो वहाँ पर सबको हटाना पड़ता है, तो उनको अब रहने का जगह दो। फिर अगर कोई फॉरेस्ट है तो पूरा वेजिटेशन कट करना पड़ता है, और जो कुछ कुछ वेजिटेशन पानी के अंदर रह जाता है वो फिर रॉट होता है, ख़राब सड़ते रहता है और बहुत अमाउंट में मीथेन रिलीज करता है। मीथेन कार्बन डाइऑक्साइड से भी ज़्यादा डेंजरस ग्रीन हाउस गैस है, तो इस ये प्रॉब्लम होता है। It creates the problem of satisfactory rehabilitation, rehabilitation मतलब लोगों का रहने का जगह। तो इसी वजह से अगर कहीं डैम बनाना होता है तो आसपास के लोग उस चीज़ को अपोज करते हैं, बहुत रिवोल्ट करते हैं कि हम लोग डैम नहीं बनाने देंगे अपने एरिया में। ये सब प्रॉब्लम होता है। सो ये था हाइड्रो पावर प्लांट। तो देखो इसका भी मेन मोटिव क्या था कि टरबाइन रोटेट करवाना है जिसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो। फिर एक सेकेंड फॉर्म ऑफ एनर्जी है बायोमास। बायोमास क्या है? अ, वही जैसे प्लांट्स और एनिमल्स, ऑर्गेनिक मैटर जो भी है उसको डिकम्पोज कर देंगे तो बायोगैस रिलीज होता है, वही एक फ्यूल का काम करता है। तो ये जो भी ऑर्गेनिक मैटर यूज़ किए, जैसे पत्ता होता है या काउ डंग होता है या वेजिटेबल मैटर है, वो सबको बायोमास बोलते हैं। वुड को अगर हम लोग बर्न करें तो बहुत ज़्यादा उससे स्मोक निकलता है लकड़ी जलाने से, लेकिन अगर ऑक्सीजन का सप्लाई कम कर दें तो वो चारकोल में कन्वर्ट हो जाता है और चारकोल बिना फ्लेम के जलता है तो फिर धुआँ नहीं निकलता, इसका मतलब उससे। तो देखो सिर्फ वुड जलाते तो बहुत धुआँ निकल रहा था, लेकिन कंडीशंस चेंज कर दी हम कॉम्बशन का तो प्रोडक्ट्स भी बदल गया। लेकिन ये हर बार करना पॉसिबल नहीं है और घर वर में करना पॉसिबल नहीं है, तो इसलिए ऑल्टरनेटिव सोर्सेज ढूंढना ही पड़ेगा। तो वो है बायोगैस। ये बायोगैस का एक प्लांट है। ये क्वेश्चन में आता है, एक्सप्लेन द कंस्ट्रक्शन ऑफ या structure of bio plant, biogas plant. तो एक डोम लाइक स्ट्रक्चर है, ब्रिक्स वगैरह से बना हुआ रहता है। एक साइड से देखो स्लरी डाला जा रहा है, मतलब काउडंग है इसमें, काउडंग मतलब गोबर, और वाटर ये एक टैंक में डाला जा रहा है। इस टैंक में बहुत एनारोबिक बैक्टीरिया है जो बिना ऑक्सीजन के डिकम्पोज करेगा। तो वो सब डिकम्पोज करके क्या गैस रिलीज कर रहा है? बायोगैस, मीथेन वगैरह है, methane, carbon dioxide, hydrogen, hydrogen sulphide, इस तरह का अलग अलग गैसेज है। तो ये रहा गैस टैंक, गैस हल्का है इसलिए ऊपर आ जा रहा है और यहाँ से निकल रहा है।
फिर ये जो बचा, बच जा रहा है अभी ये ये क्या बन गया? मैन्योर बन गया। तो वो मैन्योर फर्टिलाइजर के तौर पे यूज़ किया जा रहा है। तो ये एक सिंपल सा सेटअप है बायोगैस प्लांट का। विलेजेस वगैरह में होता है। बायोगैस ये जो निकल रहा है यहाँ से, ये एक बहुत अच्छा फ्यूल है। क्यों? क्योंकि इसको जलाने के बाद ना स्मोक निकलता है और ना कोई रेसिड्यू रहता है, जैसे ऐश वगैरह कुछ नहीं रहता। इसका हीटिंग कैपेसिटी काफ़ी हाई है, मतलब कैलोरीफिक वैल्यू काफ़ी हाई है। ट्रांसपोर्टेशन ईजी है और कम्प्लीटली वेस्ट मटेरियल से ये गैस प्रोड्यूस हो रहा है। तो therefore biogas is a rich source of energy. Next, wind energy. बहता हुआ हवा में कौन सा, विंड में एक्चुअली कौन सा एनर्जी है? काइनेटिक एनर्जी। पहले इस काइनेटिक एनर्जी को यूज किया जाता था पानी निकालने के लिए वेल से, या फिर आ, कोई भी चीज़ को पंप करने के लिए या कोई सामान को लिफ्ट करने के लिए, लेकिन बाद में इसको इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए यूज़ किया जाने लगा। हवा जब बहता है तो ये विंड मिल घूमते रहता है, जिसके वजह से एक टरबाइन घूमेगा और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगा। लेकिन सिर्फ एक अकेला विंड मिल बहुत कम क्वांटिटी में इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है, तो ये इसका एक लिमिटेशन है। तो विंड एनर्जी एक एनवायरनमेंट फ्रेंडली रिसोर्स है, सोर्स ऑफ एनर्जी है, लेकिन क्या प्रॉब्लम है कि विंड एनर्जी फार्म्स उसी जगह पे लगाया जा सकता है जहां पर पूरे साल हवा बहता हो, तभी जाकर काम आएगा। दूसरा, विंड का स्पीड भी 15 किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा होना चाहिए, तभी वो विंड मिल ज़ोर ज़ोर से घूमेगा ताकि टरबाइन घुमा पाए। फिर कुछ बैकअप फैसिलिटी भी होना चाहिए कि अगर जिस दिन हवा नहीं बह रहा है, विंड नहीं बह रहा, तो इलेक्ट्रिसिटी का सप्लाई होना चाहिए, कोई बैकअप ऑप्शन। और विंड एनर्जी फार्म्स बनाने के लिए बहुत बड़ा बड़ा ज़मीन चाहिए, जैसे वन मेगावाट जनरेटर जनरेट करने के लिए टू हेक्टेयर्स ऑफ लैंड चाहिए। और इनिशियल कॉस्ट जो होता है वो काफ़ी हाई होता है, क्योंकि इतना महंगा महंगा विंड मिल्स होता है, फिर इतना बड़ा एरिया होता है। और ये तो क्या है, बारिश में धूप में हर जगह बाहर ही खड़ा रहेगा, तो इसका मेंटेनेंस भी थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। तो these are the limitations of wind energy. देखो, सब सोर्स ऑफ एनर्जी का कुछ ना कुछ लिमिटेशन है, तो वो भी लर्न करना पड़ेगा। इसका एडवांटेज ये है कि रिन्यूएबल है, इको फ्रेंडली है, लेकिन इतना सारा लिमिटेशन भी है। इसी वजह से ये सारा भी डेवलपमेंटल स्टेज में है, मतलब हर कंट्री इसको इतना एक्टिवली यूज नहीं करता है।
नेक्स्ट, ऑल्टरनेटिव और non conventional sources of energy. Non conventional मतलब जो अभी फुल्ली फंक्शनली यूज्ड नहीं है। तो जैसे जैसे हम लोगों का एनर्जी का डिमांड बढ़ते जा रहा है, हम लोगों को ऑल्टरनेट ऑप्शंस ढूंढना ढूंढना होता है। तो उसी में से एक है सोलर एनर्जी। सन का सोलर एनर्जी का कुछ हिस्सा ही अर्थ के अंदर आता है, क्योंकि काफ़ी कुछ रिफ्लेक्ट होकर चला जाता है। तो जितना भी आता है उसी से उसी को हम लोग यूज़ करते हैं। तो काफ़ी सारा डिवाइसेस बना रहता है। ये हम लोगों को पता है कि black absorbs more heat than white, तो इसीलिए सोलर कुकर ब्लैक कलर का होता है। अब इसमें क्या है, जैसे अंदर में एक बोल रखा, खाली स्पेस है जहाँ पर हम अपना सामान रख सकते हैं, उसके ऊपर ग्लास लगा हुआ रहता है। तो वो ग्लास क्या करता है, हीट को, लाइट को अंदर जाने दे रहा है, लेकिन हीट उसमें ट्रैप होते जा रहा है, तो वो अंदर से गर्म होते जा रहा है, जिसके वजह से वो खाना जो है अंदर में वो कुक हो जाता है। ब्लैक कलर भी है तो ज़्यादा हीट एब्जॉर्ब करता है। फिर मिरर भी लगा दिया जाता है ताकि सनरेज रिफ्लेक्ट होकर यहाँ पर आए तो ज़्यादा गर्म होगा। इसी तरह से solar geyser, solar cookers, solar cells ये सब यूज़ किया जाता है। काफ़ी इजी है ऐसे तो ये, क्योंकि डेजर्ट वगैरह में या रिमोट प्लेसेस में जहाँ पर पाई लाइंस के थ्रू इलेक्ट्रिस इलेक्ट्रिसिटी का लाइंस के थ्रू पावर नहीं ट्रांसमिट किया जाता, वहाँ पर सोलर सेल्स वगैरह इस तरह से रास्ता में लगा दिया जा सकता है, क्योंकि मेंटेनेंस बहुत कम होता है। लेकिन इसका भी लिमिटेशन होता है कि सिर्फ एक सेल से बहुत कम बनता है। देखो, सिर्फ point five to one volt. तो इसलिए सोलर सेल पैनल होता है, इसमें बहुत सारा सोलर सेल्स होता है। तो इसका लिमिटेशन क्या है कि सोलर सेल्स बनाने के लिए जो सिलिकॉन चाहिए वो एक पर्टिकुलर ग्रेड का सिलिकॉन है, मतलब वो अच्छा क्वालिटी का सिलिकॉन थोड़ा एक्सपेंसिव होता है और इतना ज़्यादा एबंडेंस में है नहीं, तो एक वो प्रॉब्लम। दूसरा, इसके पार्ट्स को कनेक्ट करने के लिए सिल्वर वगैरह का यूज़ करना पड़ता है, तो फर्दर कॉस्ट बढ़ जाता है। फिर एक एक सोलर सेल बहुत कम एफिशिएंट है, ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी नहीं बनता है, तो वो एक प्रॉब्लम है। जिस दिन धूप नहीं आएगा उस दिन यूज़ नहीं कर पाएंगे, वो एक प्रॉब्लम है। उसके बावजूद सोलर सेल्स बहुत यूज़फुल होता है, जैसे सैटेलाइट्स में यूज़ किया जाता है, क्योंकि स्पेस में इलेक्ट्रिसिटी कहाँ से देंगे, तो वहाँ पर सोलर सेल्स होता है ताकि स्पेस में जब सैटेलाइट घूम रहा है तो सोलर एनर्जी से वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर पाए। फिर ट्रैफिक सिग्नल्स, कैलकुलेटर्स, टॉयज, ये सब भी आजकल सोलर सेल यूज़ करने लगा। धीरे धीरे इसका यूज़ बढ़ते जा रहा है।
अब ये अभी तक जो सोर्सेज ऑफ एनर्जी पढ़े वो तो फिर भी हर बार पहले पढ़े थे। अब जो sources of energy from sea पढ़ेंगे ये काफ़ी डिफरेंट है, तो इसको हम फोटोज़ के हेल्प से समझाते जाएँगे। So first is tidal energy. उसके पहले बताएँगे कि टाइड्स क्या होता है। हम लोगों को पता है कि पानी जिसे है तो दिन में सन पानी को ऊपर खींचता है, अट्रैक्ट करता है, और रात में मून करता है। तो gravitational pull pull of sun और मून की वजह से पानी का लेवल जो कभी ऊपर होता है कभी नीचे होता है, उसी को टाइड्स बोलते हैं। तो उसको हम क्या कर सकते हैं, इस तरह से होता है। देखो यहाँ पर बेसिन है, मतलब एक रिवर है जो सी में मिलने जा रहा है, तो वहीं पर एक डैम जैसा बनाया जाता है, नीचे में टरबाइन है। जब हाई टाइड होता है तो पानी स्टोर हो गया, लो टाइड में वो नीचे जा रहा है या पानी रिवर से सी की तरफ जा रहा है, तो फ्लो मूवमेंट के टाइम पे क्या होता है, टरबाइन घूमता है, जिसकी वजह से जनरेटर में इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगा। तो यहाँ लिखा है कि tidal energy is harnessed by constructing a dam across a narrow opening to the sea. तो ये सी ओपन हो रहा था, यहाँ पर एक डैम बनाया गया, उसके नीचे टरबाइन लगाया जाता है। ठीक इसी तरह से वेव एनर्जी प्रोड्यूस किया जाता है। तो वेव्स क्या होता है, हवा की वजह से पानी ऊपर नीचे ऊपर नीचे होते रहता है, उसको वेव बोलते हैं। तो टाइड्स और वेव्स में डिफरेंस क्या हुआ, टाइड्स ग्रेविटी के कारण हो रहा था और वेव्स हवा के कारण होता है। जितना स्ट्रांग विंड फ्लो करेगा उतना स्ट्रांग वेव होगा, उतना हाइट का। तो देखो इस तरह से वेव्स ऊपर नीचे होगा, पानी हिलते रहेगा, टरबाइन घूमते रहेगा, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगा। एक ये भी फोटो है, तो मोर और लेस वही है, ऊपर में एक फ्लोटिंग स्ट्रक्चर होता है, नीचे में टरबाइन या जनरेटर होता है। तो इसी तरह से वेव एनर्जी हार्नेस किया जाता है। इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट है ओशन थर्मल एनर्जी। ये क्या होता है, ओशन में पानी ऊपर ऊपर का, सपोज ये पूरा पानी है, तो ऊपर का पानी बहुत गर्म होगा क्योंकि वहां पर सनरेज पड़ रहा है, और नीचे का पानी ठंडा होगा। तो दोनों में टेम्परेचर डिफरेंस है। इसी टेम्परेचर डिफरेंस को यूज किया जाता है एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए। कितना अच्छा मेथड है देखो।
इस फोटो से एकदम क्लियर हो जाएगा। तो ये सबसे पहले यहाँ जो वर्किंग फ्लूइड लिखा है, किस फ्लूइड को यूज़ किया जाता है? जनरली एमोनिया को, क्योंकि उसका बॉइलिंग पॉइंट बहुत कम है। तो एक वोलाटाइल लिक्विड लिया जाता है जैसे एमोनिया, वो क्या हो रहा है? गर्म हो रहा है। गर्म करने के लिए हमको कुछ फ्यूल का यूज़ नहीं करना पड़ रहा है, वो सी वाटर जो ऊपर का गर्म पानी है उसी से एवापोरेट हो जा रहा है। एवापोरेट होकर वो स्टीम बन गया, गैशियस फॉर्म में हो गया, तो गैस बाहर निकल रहा है जिससे टरबाइन घूम रहा है, तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रहा है। अब वो स्टीम को बाहर नहीं निकाला जा रहा है, नहीं तो वो वेस्ट हो जाएगा। वो स्टीम को वापस पाइप के थ्रू कंडेंसर में भेजा जा रहा है, मतलब स्टीम को वापस से लिक्विड बनाना है, तो उसको ठंडा करना पड़ेगा। अब ठंडा करने के लिए भी कोई फ्यूल का यूज़ नहीं कर रहे हैं, नीचे से जो ठंडा पानी है ना उसी को पंप करके भेजा जा रहा है। पानी तो वापस निकल जा रहा है और वो एमोनिया ठंडा हो जा रहा है। फिर लिक्विड एमोनिया को वापस पंप किया जा रहा है, वो गर्म पानी के कांटेक्ट में आने से गर्म होकर स्टीम बन रहा है, गैस गैस बन रहा है, फिर गैस ऊपर जा रहा है। तो यहाँ पर देखो क्या हो रहा है, पानी जो ले रहे हैं गर्म पानी वो भी निकल जा रहा है, ठंडा पानी वापस ठंडा के साथ मिक्स हो जा रहा है और लिक्विड अमोनिया घूमते रह रहा है। तो इसके वजह से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होते रह रहा है। तो इसी को बोलते हैं ओशियन थर्मल एनर्जी। ये तभी कर सकते हैं जब 20 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा का डिफरेंस होगा ऊपर और नीचे के लेवल में। तो ये डायग्राम ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट है जियोथर्मल एनर्जी। तो क्या होता है कि अर्थ के नीचे बहुत गर्मी है, कभी-कभी ये मैग्मा वगैरह जो होता है ये थोड़ा ऊपर आ जाता है। जैसे देखो यहाँ पर मैग्मा है, ये हॉट रॉक है, तो ऊपर में जो पानी है अगर, अगर कहीं पानी ऐसे हुआ तो, तो भी वो भी गर्म हो जाएगा क्योंकि नीचे हॉट रॉक है, और वो इतना गर्म हो जाता है कि वो स्टीम के जैसा हो जाता है। कहीं कहीं पर होता है ना हॉट स्प्रिंग्स, जैसे स्प्रिंग होता है वाटरफॉल, पानी गिर रहा है, तो वैसे ही कहीं कहीं पर गर्म पानी अर्थ के नीचे से निकलता है। ये सब उत्तराखंड में है, गंगोत्री यमुनोत्री ग्लेशियर्स में भी है। तो ये हॉट वाटर का जो स्टीम है उसको यूज़ किया जा रहा है टरबाइन घुमाने के लिए, उससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रहा है। फिर वो स्टीम को ठंडा करके वापस नीचे भेज दिया जा रहा है ताकि पानी निकले और पानी जाए। अब वो स्टीम पत्थर के कांटेक्ट में आने से, गर्म पत्थर के कांटेक्ट में आने से फिर से गर्म हो जा रहा है, फिर से स्टीम निकल रहा है।
तो इसीलिए चैप्टर के शुरुआत में पहले बोला गया था कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए ज़रूरी क्या है कि हमको टरबाइन रोटेट करना है। अब ये टरबाइन रोटेट किसी भी प्रोसेस से करते जाओ, या तो कोल बर्न करके पानी को गर्म करना है, या फिर पानी को हाइट से गिरा कर इसको रोटेट करना है, या वेव से, टाइड से। जियोथर्मल एनर्जी में स्टीम ही है, लेकिन स्टीम नेचुरली प्रोड्यूस हो रहा है, इसी वजह से ये रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी है। लेकिन जब सब कुछ इतना अच्छा लग रहा है तो फिर प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि इस तरह का प्लेसेस बहुत लिमिटेड है वर्ल्ड में जहाँ पर हॉट स्प्रिंग्स है, क्योंकि ये तो नेचुरली अगर कहीं पर होगा तभी काम आ पाएगा। तो इस तरह का पावर प्लांट्स बहुत कम है। न्यूजीलैंड और यूएसए में है इस तरह का power plant. Next, nuclear energy. तो न्यूक्लियर एनर्जी एक completely different type of fuel है, different type of source of energy है। न्यूक्लियर एनर्जी को दो टाइप में डिवाइड किया जाता है, एक होता है फ्यूजन और एक होता है फिजन। तो क्या है न्यूक्लियर फिजन के बारे, बारे में पहले पढ़ेंगे। तो न्यूक्लियर फिजन में क्या किया जाता है, एक हैवी एलिमेंट लिया जाता है जैसे यूरेनियम। हैवी मतलब उसका एटॉमिक मास ज़्यादा होना चाहिए। उसको एक न्यूट्रॉन के साथ हम स्ट्राइक करते हैं, मतलब किया जाता है पावर प्लांट्स में। इससे ये ब्रेक हो जाएगा। एक बहुत भारी चीज़ है, उससे इतना हाई एनर्जी का छोटा चीज़ जब स्ट्राइक करेगा तो ये टूट जाएगा, टूट कर ये अलग-अलग सब्सटेंस देगा। देखो अगर ठीक है, तो ये समझ में आया कि इससे दो सामान मिला। अब अगर हम इसका दोनों का एटॉमिक मास को ऐड करेंगे तो कितना आया 234, लेकिन इसका एटॉमिक मास कितना है 235। तो law of conservation of mass के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए, जितना रिएक्टेंट का मास है उतना ही प्रोडक्ट्स का होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इसका मतलब ये जो थोड़ा सा मास यहाँ कम आया वो क्यों हुआ, क्योंकि यहाँ जो थोड़ा सा मास एक्स्ट्रा था वो प्रोडक्ट में एनर्जी के फॉर्म में रिलीज हो गया, वो मास जो है वो एनर्जी में कन्वर्ट हो गया। इसी एनर्जी को हम लोग यूज करते हैं। तो ये देखो, एक न्यूट्रॉन है जो यूरेनियम को स्ट्राइक कर रहा है और इस तरह से दो एलिमेंट मिला, लेकिन एटॉमिक मासेस पूरा नहीं हुआ। वो मास का डिफरेंस था, इसका मतलब जो मास थोड़ा सा कम रिलीज हुआ वो फ्यू वो एनर्जी के तौर पे रिलीज हुआ। फिर ये जो न्यूट्रॉन साथ में आया ये वापस बेरियम इसके साथ रिएक्ट करेगा और ये क्रिप्टॉन के साथ करेगा, फिर फर्दर स्प्लिट होगा। इस तरह से ये रिएक्शन चलते रहता है, चेन रिएक्शन बोलते हैं। तो इस तरह का रिएक्शन को कंट्रोल करना बहुत डिफिकल्ट होता है और वही सबसे ज़्यादा क्रूशियल स्टेप है। तो इस प्रोसेस को न्यूक्लियर फिजन बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर पार्टिकल्स स्प्लिट हो रहा है। इसमें मेन प्रॉब्लम क्या है? The major hazard of nuclear power station generation is the storage and disposal, disposal of spent or used fuels. अभी ये जो यूरेनियम हम लोग यूज़ कर चुके, ये लगातार डीके होते जा रहा है, तो इसको जहाँ कहीं भी हम थ्रो करेंगे तो वो तो रेडिएशन निकलते रहेगा उसमें से, और ये सब काफ़ी कैंसरस होता है। तो एक प्रॉब्लम होता है इसका डिस्पोजल का। इन्वायरमेंटल डैमेज है, फिर अगर कहीं से लीक हो गया तो पूरा आसपास का सिटी को खाली कर जा, खाली करना पड़ता है, ये प्रॉब्लम है। फिर मशीन्स बहुत एक्सपेंसिव होता है तो कॉस्ट ऑफ इंस्टॉलेशन बहुत हाई रहता है। इन सब की वजह से न्यूक्लियर एनर्जी का यूज़ काफ़ी कम है। एक दूसरा टाइप ऑफ रिएक्शन होता है न्यूक्लियर फ्यूजन। इसके बारे में ऐसे बहुत ज़्यादा नहीं है। तो इसमें फ्यूजन से समझ में आ रहा है मतलब मिलना। तो यहाँ पर लाइट एलिमेंट्स कंबाइन करता है, तो हाइड्रोजन का आइसोटोप है दो, कंबाइन कर रहा है तो टू और टू फोर हो रहा है, लेकिन यहाँ पर हमको क्या मिल रहा है, थ्री एटॉमिक मास। तो इसका मतलब ये जो एक यूनिट कम मिला वो कहाँ गया, वो एनर्जी के फॉर्म में रिलीज हो रहा है। तो इसको फ्यूजन क्यों बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर पार्टिकल्स कंबाइन कर रहा है। इसको भी यूज कर सकते हैं, लेकिन क्यों नहीं करते हैं पावर प्लांट्स में, क्योंकि ये एलिमेंट्स को फ्यूज करने के लिए टेम्परेचर और प्रेशर दोनों बहुत हाई रहना पड़ता है, और इस तरह का हाई टेम्परेचर और प्रेशर अर्थ में पॉसिबल नहीं है। तो ये सन में होता है इस तरह का रिएक्शन। इसी वजह से हम लोग न्यूक्लियर फ्यूजन ऐसे यूज़ नहीं करते हैं, बट ये बॉम्ब्स में यूज़ किया जाता है और वो कम्प्लीटली सेपरेट प्रोसेस है, तो उसके बारे में हम लोग नहीं पढ़ेंगे। सो बेसिकली तुम लोगों को न्यूक्लियर एनर्जी में फिजन और फ्यूजन दोनों का डिफरेंस लिखने के लिए आता है, जो ये किसी रेफरेंस बुक से लर्न करना होगा, मिनिमम थ्री पॉइंट्स।
इन्वायरमेंटल कंसिक्वेंसेस क्या होता है? जो हम लोग फ्यूल यूज़ कर रहे हैं उसका इन्वायरमेंट पे क्या असर पड़ रहा है? तो कोई भी ऐसा फ्यूल नहीं है जो कि कम्प्लीटली इको फ्रेंडली है, सबका कुछ ना कुछ डिसएडवांटेज होता है, बट फिर भी जिसका मिनिमम डिसएडवांटेज हम लोगों को वही यूज़ करना चाहिए जिससे पोल्यूशन एंड ऑल कम होगा। Next is how long will an energy source last us. कोई एक एनर्जी सोर्स कितना दिन तक और चलेगा? तो अब जैसे फॉसिल फ्यूल्स है वो आने वाले ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव ईयर्स में ख़त्म हो जाएगा, और जो रिन्यूएबल सोर्सेज हैं वो नाम से समझ में आ रहा है कि वो हमेशा के लिए रहेगा, गिवन अगर कोई दूसरा हैजर्ड नहीं हो जाए तब। तो इसी वजह से हम लोगों का पूरा फोकस अब रिन्यूएबल सोर्सेज को यूज़ करने में लग गया है। So this is all about the chapter sources of energy.